एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2022 ASSISTANT OPERATOR या फिर HEAD OPERATOR की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए जीके प्लस साइंस की लाइव क्लास की सीरीज हमारी लगातार चल रही है मेरे प्यारे भाई। और आज हमारी क्लास नंबर छप्पन है। देखो देखते देखते हमने छप्पन तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया, ठीक है। और इसके पहले की क्लासेस अगर आपने नहीं देखा तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर क्रमानुसार हर क्लास को आप देख लीजिए। मेरे प्यारे भाई मैं आपको बता दूँ, अगर आप हमारी डेली क्लास ले रहे हैं ना जीके और साइंस की, तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि एग्जाम में आपका कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं रहेगा कि जिसका आप सर ना फोड़ो। मेरे प्यारे भाई आप हर एक क्वेश्चन का ऑपरेशन कर सकोगे, लेकिन मेरे प्यारे भाई मेहनत तो आपको करना ही पड़ेगा, बिना मेहनत के कुछ भी संभव नहीं है। जैसा आप सब जानते हैं कि इसमें कंपटीशन लेवल भी हाई होने वाला है। गाइस मैं आपको बता दूं कि 15 मार्च तक इसकी लास्ट डेट हो जाएगी और 15 मार्च के बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसमें टोटल कितने फॉर्म है और कितना कंपटीशन हो सकता है। वो आपका गाइस आखिरी वीडियो होगा फॉर्म फिलअप से संबंधित, ठीक है। और मेरे प्यारे भाई हर पल पे तेरा ही नाम होगा, तेरे हर कदम पे दुनिया का सलाम होगा। मुश्किलों का सामना हिम्मत से करना, देखना एक दिन वक्त भी तेरा गुलाम होगा। समझ गए होंगे मेरे प्यारे भाई। और ये बात यहाँ पर जो लिखी गई है ना, ये हंड्रेड पॉइंट वन परसेंट बिल्कुल सही लिखी गई है कि हर पल पे तेरा ही नाम होगा, तेरे हर कदम पे दुनिया का सलाम होगा। मुश्किलों का सामना हिम्मत से करना मेरे दोस्त, देखना एक दिन वक्त भी तेरा गुलाम होगा। समझ गए होंगे मेरे प्यारे भाई कि अगर आप आज सर झुका करके पढ़ रहे हो ना, तो यकीन मानिए गाइस आपका आने वाले दिनों में सर सबसे ऊंचा होगा। और जो आपको नाकामयाब देखना चाहते हैं वो आगे चल करके यही कहेंगे कि मैं जानता था कि आप एक दिन बड़ा करने वाले हो। ये बात हंड्रेड परसेंट मैं सही कह रहा हूँ गाइस कि जो आपको ये कह रहे हैं कि कुछ नहीं कर सकते हैं ना, वही आगे चल करके यही कहेंगे कि मुझे पता था मेरे भाई कि आप कुछ बड़ा करने वाले हो। तो ये बात आप याद रखिएगा और आपको वो दिन लाना है कि जो आपके गाइस दुश्मन है ना, या फिर जो आपका अनहित चाहते हैं, वो गाइस आपके सामने शर्मिंदा होकर के आपकी बड़ाई करने की कोशिश करें। ये समझ जाइएगा मेरे प्यारे भाई और ये बात अपने दिमाग में रख लीजिएगा। तो अब आइए इसी आशा के साथ, जोश के साथ बढ़ते हैं क्लास की तरफ। आप सब फटाफट आंसर दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए क्वेश्चन की संख्या इसमें ज़्यादा है और गाइस क्वेश्चन भी थोड़ा टफ जरूर है, लेकिन ध्यान दीजिएगा। ईस्ट इंडिया कंपनी के निर्माण के समय इंग्लैंड का शासक कौन था? इसका आंसर आप सब बताएंगे, राइट आंसर क्या होगा? ईस्ट इंडिया कंपनी के निर्माण के समय इंग्लैंड का शासक कौन था? बताइए सही आंसर क्या होगा? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं एलिजाबेथ प्रथम, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। एलिजाबेथ प्रथम जो है गाइस ये ईस्ट इंडिया कंपनी के निर्माण के समय इंग्लैंड के शासक थे। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी मेरे प्यारे भाई बहन ऑप्शन बी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है मेरे प्यारे भाई, देखिए किस मुगल सम्राट के काल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया। कहने का मतलब है गाइस कि किस मुगल सम्राट के दौरान अंग्रेजी जो ईस्ट इंडिया कंपनी है जिसकी स्थापना 1600 ईस्वी में हुई थी, वो गाइस जो है सबसे पहले कारखाना अपना स्थापित किया गया था उन्होंने कहाँ पर, सूरत में। और वह जो सूरत में स्थापना की थी उन्होंने, वह किस मुगल सम्राट के शासनकाल में किया गया था, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी जहांगीर के शासनकाल में, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई। जो भी बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे भाई, इसका आंसर आपको बताना है, निम्नलिखित किलों में से ब्रिटिश ने किसका सबसे पहले निर्माण किया। अब देखो गाइस, आपका हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि टफ भले ही है लेकिन इंपॉर्टेंट है। देख लो मेरे प्यारे भाई, यह ऊपर वाला क्वेश्चन आपका पूछा गया था आईएएस प्रीलिम्स में, जीएस में क्वेश्चन आपका पूछा गया था, ठीक है। और इसके ऊपर वाला आपका यूपीपीसीएस में पूछा गया था। हर एक क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट होता है। तो निम्नलिखित किलों में से ब्रिटिश ने किसका सबसे पहले निर्माण किया? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि इसमें सेंट जॉर्ज किला जो है या जो फोर्ट सेंट जॉर्ज है, ये गाय सबसे पहले ब्रिटिश के द्वारा निर्माण किया गया था। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट होगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि फोर्ट सेंट जॉर्ज जो है ये भारत के किस राज्य में है, यानी कि गाय जो सबसे पहले अंग्रेजों द्वारा बनाया गया किला फोर्ट सेंट जॉर्ज जो है या सेंट जॉर्ज किला जो है ये भारत के किस राज्य में स्थित है। हर एक क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, आईएएस में पूछा गया गाइस, आप देख सकते हो। फटाफट आंसर दीजिए, फटाफट राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि जो फोर्ट सेंट जॉर्ज जो किला है ये कहाँ पर है, तमिलनाडु में है। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर ए, कहाँ पर है, तमिलनाडु में। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन क्या कह रहा है ध्यान दीजिएगा। सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव द्वारा परास्त हुआ था युद्ध में। कहने का मतलब है कि सिराजुद्दौला और लॉर्ड क्लाइव का जो युद्ध हुआ था ये गाइस, इसमें सिराजुद्दौला जो है ये रॉबर्ट क्लाइव से परास्त हुआ था, ये किस युद्ध में हुआ था? तो ये युद्ध कब हुआ था? ये सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। और गाइस ये भी आप याद रखिएगा युद्ध कौन सा था, प्लासी, ठीक है। तो सिराजुद्दौला जो है ये रॉबर्ट लॉर्ड क्लाइव के द्वारा परास्त हुआ था किस युद्ध में, प्लासी युद्ध में सन सत्रह सौ सत्तावन में। याद रखिएगा मेरे प्यारे भाई, आपसे पूछा जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने कि प्लासी जो है ये किस नदी के किनारे स्थित है। इसका आंसर आपसे प्यारे भाई बहन बताएंगे कि प्लासी जो है ये किस नदी के किनारे स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट आंसर दीजिए। हालांकि दिख गया होगा आंसर गाइस मेरी गलती की वजह से। तो यहाँ पर देख लो, प्लासी का युद्ध जो है, ओ सॉरी, प्लासी की जो है गाइस ये किस नदी के किनारे है? जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं, बिल्कुल सही, बिल्कुल करेक्ट आंसर, भागीरथी नदी के किनारे, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, भागीरथी नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्लासी का युद्ध मैदान जो है कहाँ स्थित है? बताएंगे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। प्लासी का युद्ध मैदान जो है कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे भाई, फटाफट आंसर दीजिए। मैं आप सब प्यारे भाई बहन से दिल की गहराइयों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिसने भी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया है वह एक बार क्लास को दिल की गहराइयों से लाइक कर देंगे। गाइस मैं जितने भी क्लास शुरू करता हूँ ना, उसके पहले मैं यही सोचता हूँ कि आज मैं नहीं कहूँगा क्लास को लाइक करने के लिए, फिर भी आप सब मजबूर कर देते हैं गाइस कहने को, क्योंकि आप सबको पता है कि आपका एक ही लाइक हमारे लिए बड़े मोटिवेशन का काम करता है और आपका एक ही शेयर हमारे लिए बहुत ही बड़ा अच्छा काम कर रहा है। सो प्लीज़ अगर आपने अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन जो भी हमारे प्यारे मित्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं, मैं एक बार इस क्लास को दिल की गहराइयों से लाइक कर देंगे। अगर उनको अच्छा लगता है तो लाइक करेंगे, अगर अच्छा नहीं लगता है ना तो जैसी आपकी इच्छा, जो कुछ भी आपकी इच्छा आप कर सकते हैं, अदरवाइज गाइज आप स्वतंत्र है। फिर भी मैं आपके लिए पूरी चीज़ें लगा रहा हूँ ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए, आपकी सीट पक्की हो जाए। और मुझे उम्मीद नहीं है ये, बल्कि पूरा विश्वास है कि आपका सिलेक्शन जरूर होगा, लेकिन मेरे प्यारे भाई मेहनत आपको करना पड़ेगा, बिना मेहनत के कुछ भी संभव नहीं है। समझते होंगे आप, बताने की जरूरत नहीं है, छोटे बच्चे नहीं है आप। तो प्लासी का युद्ध मैदान जो है कहाँ स्थित है, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं, फटाफट आंसर देंगे। करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है मेरे प्यारे भाई। कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी मेरे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। प्लासी का युद्ध जो है ये कब लड़ा गया था? अब आपको यहाँ पर यह बताना है कि प्लासी का युद्ध जो है ये किस वर्ष लड़ा गया था। तो किस वर्ष लड़ा गया था मैंने बताया था आपको गाइस इसके पहले एक्सप्लेनेशन में, तो बिल्कुल सही है सन सत्रह सौ सत्तावन में। कब लड़ा गया? सन सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध लड़ा गया था। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ किया? इसमें कौन सा युद्ध था कि जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का शुभारंभ किया? बताएंगे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो जितने भी गाइस प्लासी के युद्ध से संबंधित क्वेश्चन थे, हर एक क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। गाइस जितने भी आपके बन सकते थे मैंने कोशिश की है, फिर भी अगर क्वेश्चन छूट जाता है तो कोई बात नहीं, मैं अगले क्लास में कवर कर लूंगा। तो देखो इसमें प्लासी का युद्ध जो है गाइस, इसके प्रारंभ से ही भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ हो गया था। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आपका। ओके, अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक कवि ने प्लासी की लड़ाई को एक अस्थायी दुखभरी रात कहा था? कहने का मतलब है कि जब प्लासी की लड़ाई हो रही थी उस समय कौन से ऐसे कवि थे जिसने कहा कि एक अस्थायी दुखभरी रात है? इसका आंसर आप बताएंगे, ये जो गाइस कथन है ये किसका था? बिल्कुल सही मेरे प्यारे भाई, किसका था? नवीन चंद्र सेन। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? Option number A Naveen Chandra Sen. तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे प्यारे भाई, ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है कि Sirius the brightest star outside solar system is also called, that means सौरमंडल के बाहर जो सीरियस नामक चमकीला तारा है इसको और किस नाम से जाना जाता है? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं कि डॉग स्टार के नाम से भी जाना जाता है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी मेरे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which of the planets has no satellites, that means इनमें से किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है। फटाफट आंसर देंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं शुक्र ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट होगा मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट बहुत है। The outermost layer of earth is called, that means पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को क्या कहा जाता है? तो मेरे प्यारे भाई पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को पपड़ी के नाम से जाना जाता है, यानी कि क्रस्ट के नाम से भी हम जानते हैं। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन नंबर ए पपड़ी के नाम से भी जाना जाता है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पृथ्वी की पपड़ी में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है, यानी कि गाइस जो पृथ्वी की सबसे ऊपरी बाहरी परत है जिसे हम पपड़ी के नाम से जानते हैं, तो इस पपड़ी में क्या शामिल होता है? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि पपड़ी में मुख्य रूप से सिलिका शामिल होगा, बिल्कुल परफेक्ट होगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने इसका आंसर आपको बताना है, क्वेश्चन देख लो। क्वेश्चन क्या है कि earth is also known as, that means पृथ्वी को और किस नाम से जाना जाता है?
तो मेरे प्यारे भाई, पृथ्वी को हम ब्लू प्लेनेट या फिर नीला ग्रह के नाम से भी जानते हैं। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन नंबर सी। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं कि नीला ग्रह या फिर ब्लू प्लेनेट के नाम से भी जाना जाता है पृथ्वी को, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि Mars is the that means फिर है कि planet from the sun, that means ये हुआ कि मंगल ग्रह जो है सूर्य से किस स्थान पर आता है। अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए, आंसर आपके सामने आएगा। मान लो ये सूर्य है आपका, और सूर्य के बाद क्या है बुध, उसके बाद है शुक्र, उसके बाद है पृथ्वी और उसके बाद है मंगल। तो बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, तो मंगल किस स्थान पर आया सूर्य से? चौथे स्थान पर। सही आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, मंगल ग्रह जो है सूर्य से चौथे स्थान पर होता है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। मेरे प्यारे भाई, मंगल ग्रह को लाल ग्रह का नाम से भी जाना जाता है, याद रखना। ठीक है, मंगल ग्रह को हम लाल ग्रह के नाम से भी जानते हैं, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, which planet has the maximum number of satellites, किस ग्रह के अधिकतम उपग्रह हैं? इसका आंसर बताएंगे, परफेक्ट आंसर क्या होगा, किस ग्रह के अधिकतम उपग्रह हैं? तो बिल्कुल मेरे प्यारे भाई, जो सबसे बड़ा ग्रह है उसे हम गाइस कहते हैं बृहस्पति ग्रह, और बृहस्पति ग्रह के ही कोई भी, अ, सबसे अधिक उपग्रह है। ठीक है, बृहस्पति ग्रह के सबसे अधिक उपग्रह है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी। जो भी मेरे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि in term of size Jupiter ranks no that in our solar system, that means आकार के संदर्भ में बृहस्पति का हमारे सौरमंडल में कौन सा स्थान है। अभी मैंने आपको बताया है, आप ध्यान दिए होंगे तो आपको गाइस आंसर याद होगा। मैंने अभी आपको बताया गाइस कि इसमें सबसे अधिक जो ग्रह है वह, अ, उपग्रह जो है वह किस ग्रह के हैं, बृहस्पति ग्रह के हैं। ठीक है, और बृहस्पति ग्रह जो है सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह भी है। तो सही आंसर क्या होगा कि आकार के संदर्भ में बृहस्पति का हमारे सौरमंडल में प्रथम स्थान है, यानी पहला स्थान है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे भाई। क्वेश्चन है कि Triton is the moon of which planet, that means Triton जो है ये किस ग्रह का उपग्रह है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि टाइटन जो है ये जो है ट्राइटन जो है ये शनि ग्रह का उपग्रह है, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे मित्र, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन है कि which country is known as land of midnight sun. That means ये हुआ कि मध्यरात्रि के सूर्य की भूमि के नाम से जाना जाने वाला देश कौन सा है? मेरे प्यारे भाई, मध्यरात्रि के सूर्य की भूमि के नाम से जाना जाने वाला देश कौन सा है? नॉर्वे। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, नॉर्वे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। Which of the following is called the land of white elephants? निम्नलिखित में से किसे सफेद हाथियों का देश कहते हैं? मेरे प्यारे भाई, अगर आपने अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को लाइक कर देंगे। और जो भी हमारे प्यारे मित्र, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन चैनल पर पहली बार आए हैं, मैं उन सबसे फिर से दिल की गहराइयों से रिक्वेस्ट करता हूं कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ताकि आने वाली हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन भी आपको टाइम टू टाइम मिला करे। ठीक है, तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन जिसने क्लास को लाइक नहीं किया है वह लाइक कर देंगे। जो चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। साथ में इस क्लास को अपने मित्रों तक शेयर भी कर दिया कीजिए। जो भी आपका स्टडी ग्रुप होगा, जहाँ भी आप अच्छे अच्छे स्टडी मटेरियल पाते हैं वहां पर भी गाइस आप इसे शेयर जरूर कर दिया करें। ठीक है, तो which of the following is called the land of white elephants? इसका राइट आंसर हो जाएगा थाईलैंड। सही आंसर होगा थाईलैंड में सफेद, थाईलैंड को सफेद हाथियों का देश कहते हैं क्योंकि थाईलैंड में सफेद हाथियां पाई जाती हैं। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि चीन का दुख कहा जाता है। कहने का मतलब इसमें किस नदी को चीन का दुख कहा जाता है? मेरे प्यारे भाई, आप सब जानते हैं कि चीन के शोक के नाम से किस नदी को जाना जाता है? हवांग हो नदी। सही आंसर क्या होगा? हवांग हो नदी। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं हवांग हो, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला आपके सामने एक क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि जो स्वेज नहर है ये किसको जोड़ती है, यानी जो स्वेज कैनल है गाइस ये किसको कनेक्ट करती है? फटाफट आंसर दीजिए, फटाफट, गलती नहीं करने का। तो बिल्कुल सही आपने बताया, बिल्कुल सही। सही आंसर क्या हो जाएगा कि स्वेज नहर जो है मेरे प्यारे भाई यह लाल सागर और भूमध्य सागर को आपस में जोड़ती है। लाल सागर यानी कि Red Sea and Mediterranean Sea. सही आंसर क्या होगा? Mediterranean Sea and Red Sea को ये गाइस कनेक्ट करती है। सही आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the Lena river passes through which country? Lena नदी जो है किस देश से होकर बहती है? मेरे प्यारे भाई आप सब बताइएंगे इसका सही आंसर क्या होगा। देखो लेना नदी जो है ना ये रूस से होकर बहती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी रसिया। रूस और यूक्रेन आप जानते होंगे इस समय, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर सी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने इसका आंसर आप सबको बताना है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the Yellow River passes through which country? Yellow नदी जो है ये निम्नलिखित में से किस देश से गुजरती है?
तो मेरे प्यारे भाई जो येलो नदी है ना, ये, ये जो है किस नदी से होकर गुजरती है? चीन। जो है ये किस देश से होकर गुजरती है येलो नदी? चीन नदी से, ठीक है, चीन देश से। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ए। एक मिनट, अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा लवण मानव हड्डियों में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? मेरे प्यारे भाई इसका आंसर आप सब बताएंगे कि इसमें कौन सा लवण मानव की हड्डियों में सबसे अधिक पाया जाता है। फटाफट आंसर देंगे, परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो मेरे प्यारे भाई आप सब जानते हैं कि इसमें जो कैल्शियम फॉस्फेट होता है ना, कैल्शियम फॉस्फेट ये मानव की हड्डियों यानी मानव की अस्थियों में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई? Option number C calcium phosphate. Option number C आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि भूकंप को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर आप सब बताएंगे कि भूकंप के मापन के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कि भूकंप को मापने के लिए हम सिस्मोग्राफ का प्रयोग करते हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे मित्र ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि instrument for measuring light intensity is called, प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए यंत्र का जो प्रयोग किया जाता है उस यंत्र को क्या कहते हैं? तो प्रकाश की तीव्रता यानी प्रकाश की जो गाइस तीव्रता होती है इसको मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? उस यंत्र का नाम है ल्यूस-, ल्यूसीमीटर। क्या होता है? ल्यूसीमीटर। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि humidity of air is measured by, यानी कि वायु की आर्द्रता को किससे मापा जाता है? वायु की आर्द्रता को किससे मापते हैं मेरे प्यारे भाई? और आप सब जानते भी होंगे, बताओ इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हाइग्रोमीटर, बिल्कुल करेक्ट। हाइग्रोमीटर से वायु की आर्द्रता को मापा जाता है। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर बी हाइग्रोमीटर से। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन है कि which physical quantity is measured in siemens, that means किस भौतिक मात्रा का सीमेंस में मापन किया जाता है। फटाफट आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भाई, राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई? जो इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस होता है ना, इसको हम सीमेंस से मापते हैं। सही आंसर हो जाएगा विद्युत चालकता। विद्युत चालकता की मात्रा को सीमेंस में मापन किया जाता है। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, रक्तचाप को मापने का उपकरण का नाम क्या है? रक्तचाप को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? मेरे प्यारे भाई याद रखना है, रक्तचाप को मापने के लिए हम स्फाइगोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। स्फाइगोमैनोमीटर सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? स्फाइगोमैनोमीटर सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर बी। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि instrument for measuring rainfall is called. वर्षा मापन के यात्रा के यंत्र को क्या कहते हैं? वर्षा मापन के यंत्र को क्या कहते हैं, या फिर वर्षा मापने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है उस यंत्र को क्या कहते हैं, उस इंस्ट्रूमेंट को क्या कहते हैं? मेरे प्यारे भाई उसको हम कहते हैं हायोटोमीटर। सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई? हायोटोमीटर सही आंसर हो जाएगा आपका option number C hyetometer. Option number C जो भी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई इसका आंसर आपको बताना है कि atmospheric pressure is measured by, वायुमंडलीय दबाव को किसके द्वारा मापन किया जाता है? तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि वायुमंडलीय दबाव को हम बैरोमीटर से मापते हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बैरोमीटर, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर को किसके द्वारा मेजर किया जाता है? बैरोमीटर के द्वारा। जो भी बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अगला आपके सामने है कि instrument for measuring wind velocity is called, that means हवा के वेग को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? मेरे प्यारे भाई ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हवा के वेग को मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है। वैसे तो आप जानते होंगे कि इसको हम पवन वेग मापी के नाम से भी जानते हैं, लेकिन गाइस जिसका एक और नाम है उस नाम को हम क्या कहते हैं? तो बिल्कुल मेरे प्यारे भाई उसको हम कहते हैं एनीमोमीटर। सही आंसर क्या होगा? एनीमोमीटर, ठीक है। तो एनीमोमीटर को जो गाइस है ये हवा के वेग को यानी कि हवा की गति को मापता है। सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हु इनवाइटेड इंडक्शन कॉइल्स, कहने का मतलब है कि जो प्रेरण कुंडली का आविष्कार जो है या इन्वेंशन जो है गाइस, यहाँ पे इन्वेंशन होगा, ठीक है, ये गाइस जो है ये किन के द्वारा किया गया था, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। फटाफट आंसर दीजिए, करेक्ट आंसर क्या होगा। अब देखो गाइस जो प्रेरण कुंडली है ना, प्रेरण कुंडली जो है ये किनके द्वारा इसका आविष्कार किया गया था? निकोलस कॉलिन के द्वारा। किसके द्वारा? Nicholas Colin. Option number D जो भी बता रहे हैं ना बिल्कुल करेक्ट होगा।
अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एलसीडी प्रोजेक्टर का आविष्कार किसने किया? एलसीडी प्रोजेक्टर का आविष्कार किसने किया, बताइए फटाफट। बिल्कुल मेरे प्यारे भाई, एलसीडी प्रोजेक्टर का जो आविष्कार है किनके द्वारा किया गया था? जीन डॉलगॉफ के द्वारा। किनके द्वारा? जीन डॉलगॉफ के द्वारा। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर बी। तो जो भी बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बार कोड स्कैनर का आविष्कार किस सन में हुआ था? बार कोड स्कैनर आप जानते होंगे, बार कोड स्कैनर कैसा होता है, ऐसे ऐसे होता है ना, लाइन बनी होती है, और अगर बीच में गाइस सांप सीढ़ी जैसा बना हो ना, उसे कहते हैं क्यू आर कोड। और गाइस अगर लाइन लाइन बनी हो, बीच में सफेद और काली की चिट्टियां बनी हो, उसे कहते हैं गाइस हम बार कोड। ठीक है, तो बार कोड स्कैनर का आविष्कार जो है ना ये किस सन में हुआ था? बिल्कुल मेरे प्यारे भाई 1974 में। सही आंसर क्या हो जाएगा? 1974 में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन नंबर ए। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन है आपसे पूछ रहा है कि मैजिक मार्कर का डैश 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 द्वारा आविष्कार किया गया। कहने का मतलब मैजिक मार्कर, मैजिक मार्कर जो होता है ना, मैजिक मार्कर गाइस, उसका आविष्कार जो है ना ये किसके द्वारा किया गया था, यह पूछा गया है, बताओ। सिंपल क्वेश्चन भी है, हालांकि आपको टफ लग रहा होगा और ये आपका इंपॉर्टेंट भी है। सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, इसका आविष्कार जो है ना ये किनके द्वारा किया गया था? सिडनी रोजंथल के द्वारा। किसके द्वारा? सिडनी रोजंथल के द्वारा। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी। जो भी मेरे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि बहुरूप दर्शन यानी कि जिसे हम कैलिडोस्कोप के नाम से भी जानते हैं का आविष्कार जो है किनके द्वारा किया गया था? मेरे प्यारे भाई इसका आविष्कार जो है ना बहुरूप दर्शन या फिर कैलिडोस्कोप का आविष्कार जो है ना ये किनके द्वारा किया गया था? डेविड ब्रीवेस्टर के द्वारा। किनके द्वारा? डेविड ब्रीवेस्टर के द्वारा। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन नंबर डी। तो जो भी मेरे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला आपके सामने है, इसका आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि छत के पंखे का आविष्कार किसने किया? और आजकल तो उन्हें आपको याद में रखना पड़ेगा ना, मौसम भी वही आ रहा है। तो हु इन्वेंटेड कॉलिंग फैन, फटाफट आंसर दीजिए। सीलिंग फैन का आविष्कार किसने किया था मेरे प्यारे भाई? फटाफट आंसर दीजिए। तो देखो छत के पंखे का आविष्कार किसने किया? बिल्कुल मेरे प्यारे भाई आपने बिल्कुल सही बताया, किसने किया था? बिल्कुल सही हो जाएगा आपका फिलिप डी हेल। किसने किया? Philip D Hale. सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई? Option number D. अगला आपके सामने है क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा कि घूमते दरवाजे का आविष्कार किसने किया? घूमते दरवाजे का आविष्कार जो है किसने किया था?
मेरे प्यारे भाई जो भी बता रहे हैं कि घूमते दरवाजे का आविष्कार थियोफिलस वॉन कैनल के द्वारा किया गया, बिल्कुल सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। आविष्कार से संबंधित मैं एक दिन क्यूज करवा दूंगा, आपका हर एक कंप्लीट हो जाएगा, हर एक टॉपिक आपकी कंप्लीट हो जाएगी। जितने भी गाइस आविष्कार खोज से संबंधित है ना, हर एक क्वेश्चन आपका वहां पर कंप्लीट हो जाएगा। चिंता ना करिए मेरे भाई, मेहनत तो आपको करना ही पड़ेगा और चिंता तो आप हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। वैसे तो मैंने ठाना है कि आपको इस बार वर्दी पहनाना है और आप सबका भी फर्ज बनता है कि आप सबको हमारा सपोर्ट करना है, क्लास को लाइक कर देना है, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, मित्रों तक इस क्लास को शेयर भी कर देना ताकि उन्हें भी इसके फ़ायदे मिल सकें। वैसे तो गाइज आप सब कर भी चुके होंगे, कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप बार बार कहना गाइज मुझे भी थोड़ा लज्जा महसूस होती है कि मैं बार बार कहूँ, आप छोटे बच्चे नहीं हो, आपका भी फर्ज बनता है, आपका भी गाइस दायित्व बनता है कि कम से कम क्लास को तो लाइक कर ही दिया करो। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि who formulated the classical theory of electromagnetic radiation, विद्युत चुंबकीय विकिरणों का मान्य सिद्धांत किसने सूत्रबद्ध किया था? तो बिल्कुल सही, बिल्कुल सही आपने बताया है। सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, जो भी यहाँ पर बता रहे हैं कि वैद्युत चुंबकीय विकिरणों का मान्य सिद्धांत जो है ये James Clerk Maxwell, James Clerk Maxwell के द्वारा सूत्रबद्ध किया गया। ऑप्शन नंबर बी जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं ना, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। विद्युत चुंबक जो है ना, ये जो है ये किस से बनती है बताएंगे, विद्युत चुंबक किससे बनती है? एसएससी जेई में ऊपर वाला क्वेश्चन आपका पूछा गया था, इसीलिए कहीं ना कहीं आपका ये भी पूछा हो गया होगा। तो बिल्कुल मेरे प्यारे भाई विद्युत चुंबक जो है ना, जो इलेक्ट्रिको मैग्नेटिक होता है ना मेरे प्यारे भाई, जो इलेक्ट्रिकल मैग्नेट होता है ना, ये किनके द्वारा बनता है? पिटवा लोहा या फिर नरम लोहा। सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने मेरे प्यारे भाई क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन है कि which one of the following is an ohmic conductor, इनमें से कौन ओम चालक है? बताएंगे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई। ओम चालक जो है ना ये कौन सा हो जाएगा? सिल्वर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे मित्र? ऑप्शन नंबर डी सिल्वर जो है ना, सिल्वर जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला आपके सामने क्या कह रहा है कि which one of the following good electrical conductor, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का अच्छा चालक है?
तो मेरे प्यारे भाई इसमें विद्युत का अच्छा चालक कौन सा हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर बी ग्रेफाइट जो है ना, ग्रेफाइट जो है जिसे गाइस पेंसिल में प्रयोग किया जाता है, जो पेंसिल की नोक होती है ना जिससे आप लिखते हो उसमें ग्रेफाइट का ही प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ग्रेफाइट जो होता है ना ये विद्युत का अच्छा चालक होता है। सही आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई? ऑप्शन नंबर बी जो भी बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है कि फ्यूज तार जो है ये किस मिश्र धातु के बने होते हैं? Fuse wire is made of an alloy of. मेरे प्यारे भाई फ्यूज तार जो है ना ये किसके बने होते हैं, किस मिश्र धातु के बने होते हैं? टिन और लेड। टिन और लेड का मतलब हुआ टिन और सीसा, ठीक है, इसके बने होते हैं मिश्र धातु के जो गाइस फ्यूज होते हैं ये। सही आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी। जो भी मेरे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। अगला आपके सामने कि बिजली संचरण के लिए लोहे के बजाय प्रायः तांबे के तार प्रयुक्त होते हैं, आखिर क्यों? बिजली संचरण के लिए लोहे का हम प्रयोग नहीं करते हैं बल्कि तांबे के तार का प्रयोग करते हैं या फिर तांबे के तारे प्रयुक्त होते हैं, आखिर इसका कारण क्या है? तो मेरे प्यारे भाई इसका कारण क्या है कि जो लोहा होता है ना ये गाइस विद्युत इतना अच्छा नहीं ले जाएगा जितना अच्छा तांबा ले जाएगा, तो वही लोहे की अपेक्षा तांबा ज़्यादा विद्युत ले जा सकता है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर डी। इसीलिए गाइस लोहे का तार के नहीं प्रयोग किए जाते बल्कि तांबे के तार प्रयोग किए जाते हैं विद्युत संचरण में या बिजली संचरण में। सही आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर डी। तो मेरे प्यारे मित्र, मेरे प्यारे भाई बहन, हमने यहाँ पर जीके और साइंस के क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया। बढ़ते हैं हम गाइस क्लास के अंतिम पॉइंट की तरफ। जिंदगी तुम्हारी है, चाहो तो बना लो चाहे तो मिटा लो, अगर चाहते हो तो कुछ करना तो अभी भी वक्त है, अपनी जान लगा दो। समझ गए होंगे, कहने का मतलब नहीं है। अब आप गाइस लोल बच्चे नहीं रहेंगे हैं, लल्ला क्वेश्चन भी नहीं आ रहा है और आप लल्ला भी हो भी नहीं, ठीक है। अब आपके ऊपर गाइस वर्दी आने वाली है, जिम्मेदारी आने वाली है और आप समझते भी होंगे कि जिन कापियों पर ज़्यादा जिम्मेदारी होती है तो वो अक्सर रफ बन जाते हैं। तो अब आपके ऊपर भी जिम्मेदारी है गाइस एक वर्दी की, ताकि आपको इस बार लेना है, सिलेक्शन लेना है, एक सीट पक्की करनी है, तो आप सबका भी फर्ज बनता है कि कम से कम गाइस आप तो मेहनत करते ही रहें। अगर मेरे प्यारे भाई हमारी मेहनत आपको अच्छी लगी है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वैसे तो गाइस मैं आपके लिए पूरी चीज़ जान लगा रहा हूँ, आपको जो कुछ भी लगे मुझे पता नहीं है कि आपको हमारी मेहनत कैसी लगती है, फिर भी आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा गाइस, हमारी आज की मेहनत आपके प्रति कैसी है। तो आज की इस क्लास में बस इतना ही है, लेकिन फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया मैं क्लास को लाइक कर देंगे। जो मेरे प्यारे चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और आपको बता दें हिंदी की भी आपकी क्लास होती है जो शाम सात बजे होती है, जीके और साइंस की क्लास आपकी शाम साढ़े सात बजे शुरू हो जाती है, रीजनिंग की क्लास सुबह दस बजे, मैथ की क्लास गाइस साढ़े बारह बजे होती है और बीच में आपकी अदरवाइज क्लासेस भी चलती रहती हैं। सारी क्लासेस की पीडीएफ भी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। तो मित्र आज की इस महत्वपूर्ण क्लास में बस इतना ही, आपसे लेंगे विदा, मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।